पिछले काफी समय से वर्षा नहीं हो रही है और इसके कारिंक शेत्र में गर्मी का प्रकोब इतना बढ़ गया है कि मानो आस्मान से आग निकल रही हो गर्मी के बढ़ते प्रकोब से किसानों की धान की फसल खराब होने की कगार पर पहुँच गई है पिशले दिनों क्षेत्र में हुई अच्छी मुसलाधार वर्षा से किसानों ने अपनी धान की पनीरी को खेतों में लगा दिया लेकिन उसके बाद मौसम ने ऐसी करवट बदली कि अब वर्षा के लिए किसानों को देवी देवताओं की शरन में जाना पड़ रहा है और किसानों ने इंद्रदेव भगवान से वर्षा के लिए गुहार लगाई है धरमपुर विस्कशेत्र में अब्वे प्रतिश्य दमीन वर्षा पर निर्भर करती है और अगर समय पर वर्षा हो जाए तो किसानों को उनकी महनत तो दूर उनके द्वारा खेतों में बीजा ग बहग सिंग, राम सिंग, कमला देवी, करतार सिंग इत्यादी ने कहा कि किसानों की धान की फसल सूपने लगी है उन्होंने बताये कि किसानों को अवारा पशूं, जंगली जानवरों के कारण भारी नुक्सान उठाना पड़ रहा है वही अब मौसम की मार ने किसानों की कमर तोड़ कर रग दी है किसानों ने सरकार से मांग उठवाई है कि उनकी फसल का आकलंग करके उचित मुआबसा दिया जाए क्योंकि पिछले काफी समय से मौसम की वज़ा से किसानों की खेती को भारी नुकसान हुआ है और किसान भी धीरे धीरे अब खेती से तौबा कर रही हैं जब इस बारे में कृशी विभाग धरंपूर में कारे रट कृशी प्रसार अधिकारी संजे गारला से बात की गई तो उन्होंने बताएगी मौसम की वज़ा से किसानों की धान की पनीरी को नुकसान हुआ है लेकिन अगर एक या दो दिन में वर्शा हो जाती है तो इससे किसानों को राहत मिल जाएगी मैं चमर राम गाउच पानु दरपूर वारिस नहोंने के कारन जो है हमारी फसलें खराब हो रही है पाने के वेवस्ता जो है नीमित किये जाएगे जैसे सिंचाई के लिए हमें नीमित सुविदा मिले आपने देखा ही होगा की बिल्कुल वारिस नहोंने के कारण बिल्कुल खराब हो रहे है हमें दुवारा से करना पड़ेगा और सरकार से अंदरों देची हो हमें रात दे दन्यावाद हिमाचल के सबसे बड़ी ऑटो डिलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलच, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फेल्ड एक्जिक्यूटिव, मोटर मेकानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना हैं वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज तो आज ही कॉल करें 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा hr.goilmotor.com पर